नमस्कार छात्रवन, सरस्वती ग्रूप ओप एजुकेशन में में परिभागेश्टी आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हुँ विशाइद मिन्दी और आज का हमारा जो विशाइद है वच्चन परिच्चाई वच्चन ये नहीं हैं मैंने आपको वच्चन दे दिया और उस प्रकारवाद आने भणा ये वच्चन की बाद मैं नहीं कर लेकिन वच्चन क्या आप आपको पता है आप लोग बहुत ही क्लेवर स्टुडेंट है इसलिए आप सब पता ही होगा कि वच्चन हमारे हिंदी या गुजराती संस्क्रित जो व्याकरने और इंग्लिश में भी वच्चन आते हैं उसके जो कुछ भी नियम है थोड़े बहुत वे आज हम सब में आपको पढ़ना आ दो तो सबसे पहले वच्चन का अर्थ क्या होता है? वच्चन कीसे करते हि備 वच्चन के कितने फेद हैं? इसके कितने नियम बनाए गए हैं? इन सब के बारे में आज हमको जानना है तो सबसे पेढ़ने हम इसका अर्थ देख लेते हैं तो वचन किसे करते हैं विकारी सब्दों के जीस रुप से संख्या याद रखना संख्या का बोद होता है उसे वचन करते हैं जिसके आधार और हमें संख्या का बुद बता है, संख्या के बारे में पता चलता है, उसे हम वचन बते हैं और यहाँ पे वचन के केवल दो ही भ्यादे दें, यहाँ पे मैंने लिखा है एक वचन और बभु वचन संस्क्रित में क्या आता है एकवचन, द्रीवचन और बहुचन लेकिन यहां पे सिर्फ दो ही भ्याद है इतिने एकवचन और बहुचन आपको इसके बारे में पता है अगर किसी एक के बारे में एक वस्तु या व्यक्ति के बारे में बात की गई हो उसे एकवचन कहते है और बहुवचन यानि कि जिसमें एक से ज्यादा व्यक्तियों के बारे में बताया गया हो या किसी वस्तोय के बारे में आपको परिचे दिया गया हो तो उसे क्या कहते हैं बहुवचन तो आज हम लोगों को उसके नियम के बारे लेत रहा है यहां पे मैंने लिखा है अकारांत पुलींग सब्द बव जिसक्ता मतलब होता है बहुँ हो चो मैंने सोट पे लिखा एक व यानि एक वसर आपको पता ही है अकारांत पुलींग सब्द बव भो में नहीं बदलते अकारांत पुलींग अब आपको लिख परिवर्द ये पुइंट हमने आगे देख लिया है पुलींग स्ट्री लिंग और नभुसक्त लिंग के बारे में यहां पे हमें पुलींग और स्ट्री लिंग देखे थे इनी मे तो यमा पे क्या है उसका आर्फे पहला जोडियम है अकारान पुलिंग सब्द बहव में नहीं बदल दे यानि कि जो अकारान पुलिंग सब्द है उसका अगर नम बहुवचन भी करते है तो वे वेसे का वेसे जी रहेगा उसमें कोई भी किसी भी तरफ का बदलावाएगा यहाँ पे लिएते है यहाँ में है इलिखाए फ़ॉञ तो वे अकारान पुलिंग में उसको उसको निश्रीलि पुल भी निखाए नहीं लिखागा थो उसके यह उस्रीलिंग नहीं कर साथा वे से आम, बालव, बालटी, आमी यिसे बद्धे नहीं कह स journals तो अकारण फुली से बग मैं नहीं बद्धत है यानि कि अगर ये एक वज़न में है और इसका हमें वहुवजन भी करना है तो वे वेसे का वेसे ही रहेगा, उसमें कोई बदलाव नहीं आएगे जैसे कि यहाँ पे वेने फ्वल निखा है, तो उसका जो बहुआ हम करते हैं तो वे विद्वल ही होता है, आम, तो वे वेसे का वेसे ही रहेगा क्या होता है? आण और बालग. यहां पर बालग की यह सा नहीं कर सकते हैं. बालग की रहेगा. तो उसी प्रकार छात्रों पहला नियम आपको याद रखना है. अगर किसी वचण में यानि की वाक्य में अकारांट बुलिंग सब्द आता है तो उसका बहब बदल सकते नहीं है वे वेशे का वेशे ही रखता है तो छात्रवचन के लिए हम जो अभ्यास कर रहें इसमें हमारा जो दूसरा नियम है पहला आमने देखा कि अकारांट बुलिंग होता है तो जो सब्ता है में बंभु अस्वं में वेसे घहने का वेसे हुह रहता है। लेकिन नियम नमरेव बा John Teruto कि उपकर विरों, कि अगर औंक स्ट्रीलिंग होता है। पुली यहां पे देखें, पुस्तक कैसी, तस्वीर कैसी, इमारत कैसी, बाद कैसी, हमेंसे नहीं पुस्तक कैसा, तस्वीर कैसा, एसा बोल नहीं सकते हैं तो अकारांत स्रीलिंग सब्दों के बहों में यहां पे ध्यान देना है उब होता है, उसकी जगह में क्या लिखना है, ए लिखना रहें ताकि हमारा जो बहो सब्दब बदर दिया जाए यहां पर देखते हैं मैंने कुछ उदाभनां दिए करें हैं यहां पर लिखा है पुस्तख वह त्रीलिग उसब्दा है पर ए लास में क्या आता है अकाराण यहँक्या है अ पुस्तक क draw हों में से क्या लिखेगा ओ और इसकी जगभा वे क्या करना है ए तो मैं केसे लिखती हूँ आपको देखना है पुस्त को तो मैं इसे लिखती हूँ पुस्त के समझ मैं आदेया इसी प्रकार ये जो सायो जाहर है इसे लिखना है तस्वीर तो क्या होता है प्रस्वीरे तिसरा है इमारत इमारते बातो तो वे क्या होता है बाते यहाँ पे लिखा है दीवार, तो जिसका विज्ञा होता है दीवारे, तलवार, तलवारे और आँख, तो वे विज्ञा हो जाएगा आँखे तो उसी प्रकार, जात्र जिस प्रकार अकारांग पुलिंग होता है तो वे वह वज्ञा होता है लेकिन जब अकारांग स्क्रिलिंग होता है तो सब्द अगर वे वह वज्ञा में दिये गए हो तो अकी जगर क्या करेगा हमें, क्या करता है हमें यह करता है तो यहाँ पे मैंने लिखाता कुस्तक तो इसका एह हो गया क्ँस्तक के तस्वीर इमारतों इमारते बातों बाते दिवार दिवारे तलवार तलवारे आँख आखे तो उसी प्रकार छात्र हमारा जो दुसरा नियम है ये भी बहुत हिस्स्वरण है आपको एक बार पर याज रही जाएगा तो छाक्रों यहाँ पे हमारा जो दिसरा नियुग बताया चैने इसके बारे में पढ़ना है तो इसमें अबते हैं कि आकारां पुलिंग आगे अपने देखा था अकारान पुलिंग अकारान पुलिंग अकारान पुलिंग अपर दिशरा जड़ियंग में वे अकारान पुलिंग सब्दों का बहु अचन आकी जगह यह होता है आपको एकसा होगा कि वहां श्रीली घुल था तो जात्र यादर रखना वहां में लिख था और अर्द्द्छंद्रा बार लेकिन यह पे पुलिंग यह क्या लिंगना मेने लिखने में У तो यहां पे लिखा है आकारान पुली यानि की लड़का काड़े से निकलता है आ तो वे क्या होता है आकारान पुली जिसके आ की जगह ए लिखना है किस प्रकार लिखना है तो यहां पे मैंने लड़का लिखना है तो जिसका हम क्या करते हैं लड़के यहां पे इसके उपर अनुस्वार नहीं करते हैं हमने अगले उदाहर में देखा था तस्वी तो तस्वी रे लिखती थी तो रे के उपर हम अनुस्वार करते थे इस प्रकार अर्दुचद्राकार के तरह तो यहां पे शिर्फ ए ही लिखना है इसलिए यहाँ पर अरुचद्राकार यहाँ पर नहीं करता है, बहुत ही ध्यान से देखना, यहाँ पर लिखा है गोड़ा, तो इसका बहुत हम करते हैं, तो वेंगिया हो जाएगा गोड़े, और रास्ता, तो रास्ते, इसके बाद कमरा लिखा है, तो कमरा का क्या हो कि नारा आकाराद है इसका प्तुम हो जाएका नारे और बच्चा तो वहां पे क्या हो जाएगा बच्चे तो छात्रह आप लगों को यहीप ध्यार रखने है अगर अकारान स्त्रीलिंग है तो वहां पर आकी जगह आ लिखना है और अगर आकरान पुली है तो वहाँ लाश्ट में आ हाता है तो आ की जगा ये लिखना है लेकिन इसके पर अधिचद्रागात की तरह बीदी लगा ली नहीं है ये बात आपको बहुत ही ध्यार से देख रही है और समझ रही है वरना आपका जो आंसर होगा वे गलत हो जाएगा यहाँ पर लड़का लिखा है तो इसका लड़के मतहले कि मैंने अनुस्वार किया नहीं है यहाँ पर तीन नियम देखने के बाद नियम नंबर चार इसमें कहते हैं आकारांट स्त्रिलिंग पहले अकारांट भूलिंग और आकारांट स्त्रिलिंग तो आकारान स्प्रीनिंग सब्दों का बहु यानि कि बहु अचर ए जोडने से होता है ए जोडने से यहाँ पर चंद्रकार्विती है देख रहा तो आकारान पूली है और इसके पीछ सिर्फ ए भी जोडना है बीच में कोई अक्सर निकालना है और बाद में उसको जोडना है वेशार है यहाँ पर उडारान कुछ मैंने लिये है तो यहाँ पर ए जोडने से उसका बहु अचर हो जाएदा तो किस प्रकार यह होता है यहाँ पर लिखा है माला तो जिसके पीछे हम ए लगाएगे तो वे बहु बहु हो जाएगा इसका तो हम लिखते हैं माला तो क्या होता है मालाए दूसरा है बाला बालाए और तीसरा कथा तो वे भी क्या हो जाएगा तो छात्रो यह बाल आपको ध्यान में रखनी है कि आकारांत स्रीली वगर होता है तो उसमें हमें ए नहीं लिखना है यहाँ पर ए लिखा है लेकिन सिर्फ जोड़ ही देना है माले बाले बथे ऐसा करना नहीं है वे सब्द आप लिखेगे तो वे आपका गरत होगा इसलिए आपको पीछे सिर्फ एटी लगवाना है माला मालाए बाला बालाए कथा और वहाँ पे क्या लिखनेना है कथा ए Vide स्पाज चात्रण हमारे जो पांच गानी अमे में वह वहुथ ही ध्यानसे देखना और समझना है क्योंकि इसमें लिखा है इकारांट तका इकारांग अब इस दोनों में व्याद के आपको है इकारांग जिसका आता है भसवई और इकारांद जिसकार पहता है दिर्दरी, पुलिंग सब्द बाव में नहीं बदलते अगर पुलिंग सब्द है वे पीछे श्मई आती है या दिर्दरी आती है वेसे क्या वेसे ही रहता है यहां पे मैंने लिखा है व्यक्ति, तो यह इकेसा है इकारा, यह वस्व है, और यहां पे मैंने लिखा है आदमी, तो यह में मी है वे, दिर्दर है, इकारा ना है, तो वे खिलिक सब्दा बहों में नहीं बदलते, यादि कि यह जो वेसा है, जेसा है, वेसे का वेसे ही यहां पे मैंने लिखा है व्यक्ति, तो यहां पे ऐसा ही और उसका आदा है व्यक्ति, उसके बाद कवी, तो कवी वेसे कवेसा ही रहेगा, कवी, और रुशी तो रुशी भिय में उसी तरह लितना है जिस प्रकार दिया गेगा. बाद में आप देखते हैं कि 11 यारिकी जो दीर्ड़ाई रहे वरड़ा में यारिकी कोई की शब्द है इसके जो लाष्ट का जो अक्षर होता है उसमें दीर्ड़ा है आदमी विध्यार्थी तो यह जो सब्द दिये गए है वैसे की वैसे ही रखना है यहां पे मैं एसे ही लिख रही हूँ आदमी और यहां पे मैंने विध्यार की लिखा दे तो वे भी ऐसा न आएगा तो जात्रा आपको यह बात ज्यान में रखनी है कि अगर किसी सब्दर है और वे फुलिंग है और वे निकारां है या दिर नहीं कारा है तो उसका जो भव होता है वे बदलता नहीं ये वेसे का वेसे भी रखता है जैसे व्यक्ति, कवी, रुशी और यहां पे दिर्द में हम देखते हैं आदमी, विध्यार की तो उसी प्रकार भव में वे बदलता नहीं है तो छात्रों इसके आगे हम अगला नियम देखते हैं तो इसमें वचन के आधार पर नियम बताया है कि जीन स्ट्रीलिंग सब्दों के अंद में याद रखना जीन स्ट्रीलिंग सब्दों के अंद में की या हो या यानि कि हस्वई और लास्ट में या हो तो उनके बहु यारी कि बहु अच्वन का रूप या पर अनुनासिक लगाने से बनता है या या पर अनुनासिक अनुनासिक का अर्थ होता है अर्धजद्रविदी तो ऐसा लगाने से ही इसका बहु अच्वन होता है और चेटी या है उनके बह अगर हुँए उसका बहुए उसका बहुर्चत करना है तो या पर यारी जो लाक है उसके गहारे उसके अनुलासिक लगाने हम vielen नार्ङी उसके अधिल दरकी करना है और सब्ग वेसे का पेसे इंग यहां पर देखे हैं, यहां पर मैंने लिखा है चीदिया, तो उसका क्या हो जाएगा? समझ में आ रहे हैं, यहां पर मैंने क्या कर दिया, यहां पर अनुनासिक लगाने से बनता है, समझे दूसरा है डिबिया, और यहां पे है लगुटिया तो वेसे भी यहां भी इया ही है तो उसी प्रकार होगा लगुटिया और गुटिया तो वेने भी गुटिया तो जात्रों अब आप लोगों को यह बात समझने आवे होगी कि जिन स्रिलिंग सब्दों के अंत में इया आता है चिदिया, बिया, पिया, दिया तो उसी प्रकार स्रिलिंग सब्द है और उसके पिछे इया आता है तो जो लाश्ट में जो इया सब्द है इस पर हमें अनुनासिक लगाने से बहुत ज़न मन जाएगा अनुनास्ति ज्यारी की अर्द जद्रा का लगा देना यहां पे लिखा जीदिया, डिबिया, लखुतिया और गुडिया तो उसी प्रकार हुमारा वचन परिवतन हो जाये दा तो छात्र वचन के आधार पर आज हुमारा जो नियम नमर साथ है वे लाज देन, तो उस छात्र यह हुमारा सात्रा नियम में आपरी है, इसमें क्या कहा है कि उकारा यहां पे हस्वव या दिर्दव पुलिंग सब्द बवव में नहीं बदलते, यानि कि किसी भी सब्द के प वे से ही रहेगा, उसमें किसी भी प्रकार का बदलाव आएगा नहीं, तो उसका अगर बवव करते हैं तो वे वे साही रहेगा, यहां पे मैंने लिखा है साधू, तो वे क्या है? अक उकारा है, यानि कि अस्वव है, तो वे कैसा होगा? साधू, वे से ही रहा, फिर सिसू, वे भी उकारांगे, तो वे भी वे से का वे से ही रहेगा, सिसू, और बात में लिखा है डाप, वे उकारांगे, यानि कि दिर्दव हुए, तो उकारां या उकारां, पुलिंग सब्द अबवव में नहीं बदल, यानि कि इसका हम बवव तो यहां पर जो वचन परीचाई जिसका अर्थ मैंने बताया इसके दो फेद एक वचन और बहुचन और इसके बाद मैंने जो साथ नियम आपको बताए है आपको याद रखना है और इसके आधार पर आपको उसके जवाब भी लिखना है अगर यहां पर साथ नियम है वे उकारान भो या दिर्धा उकारान पुलिम सब्द होता है तो उसका अगर हम बहुचन में बदलना चाहे तो वे बदलेगा नहीं वे वेसे का वेसा ही रहेगा तो यहां पर हमारे जो वचन परीचाई है वे खत्म होता है